तो फ्रेंड नमस्कार, इस नई वीडियो में स्वागत करते हैं। इस वीडियो में बात करने वाले Patliputra University के वैसे छात्र जो भी Patliputra University से है उन सभी स्टूडेंट को बात करने वाले हैं। Patliputra University ने कैलेंडर जारी कर दिया, कब किसका एग्जाम होगा, कब फॉर्म फिलअप होगा, पूरा जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को कम्प्लीटली मिल जाएगा। आप vocational part 1 में हो या तो पार्ट 2 में हो या तो B A B S C B com part 1 part 2 part 3 कब एग्जाम किसका होगा, पूरा जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगा। और फॉर्म फिलअप कब होगा, डेट भी आप सभी को अनाउंसमेंट कर दिया है Patliputra University की तरफ से। आप लोग देख सकते हैं एक पेपर के आर्टिकल के माध्यम से पीपीयू ने परीक्षा कैलेंडर तैयार, परीक्षा मई से स्टार्ट होने वाले हैं। तो पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी है, तो आप लोग को पूरा महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाला है। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें, वीडियो को बहुत अच्छी तरह से इन्फॉर्मेशन लीजिए ताकि आपका डेट फाइल ना हो और आप लोग एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकें और एग्जाम भी दे सकें। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पर आप सबको देख सकते हैं ये Patliputra University का ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर कुछ अपडेट दिया तो वो भी आपको जानकारी देने वाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये पेपर का आर्टिकल है, यहाँ पर खासतौर पर लिख दिया है कि पीपीयू के परीक्षा कैलेंडर तैयार और परीक्षा मई से स्टार्ट होने वाले हैं। और यहाँ पर आपको जूम करके दिखा देता हूँ, Patliputra विश्वविद्यालय के परीक्षा कैलेंडर तैयार हो चुका है, ठीक है, यानी तैयार हो चुका है Patliputra University का कैलेंडर। और उनके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी को दिखाई देता होगा इस परीक्षा, इस परीक्षा का कैलेंडर को जल्द ही विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। विश्वविद्यालय में परीक्षा की दौर की मई से शुरू हो जाएगी, यानी Patliputra University का मई से आपका परीक्षा स्टार्ट का दौर यानी स्टार्ट हो जाएगा, आपका एग्जाम लेने का स्टार्ट Patliputra University फिर से चालू कर रहा है, ठीक है। और उनके बाद यहाँ पर देख सकते हैं स्नातक, स्नातक पाठ्य सत्र अठारह से इक्कीस की परीक्षा फॉर्म 5 मई से भरा जाएगा। जो भी स्टूडेंट अभी अभी रिजल्ट आया है पार्ट 2 में, जिनका सेशन 2018 से 21 है, जो पार्ट 2 में क्वालिफाई हो चुके हैं, जो पास हो चुके हैं, तो उन सभी स्टूडेंट के लिए और जो भी स्टूडेंट पेंडिंग है उनको भी लिए आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि पार्ट 2 में आप प्रमोट भी हो जाते हैं तब भी आप पार्ट थर्ड का एग्ज़ाम देना ही अनिवार्य है, यानी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो सभी स्टूडेंट के लिए बात कर रहे हैं, सभी लोग आप लोग फॉर्म फिलअप कीजिएगा जिनका सेशन 2018 से 21 है। और यहाँ पार्ट थर्ड के तो यहाँ आप देख सकते हैं 5 मई से उनका फॉर्म फिलअप होगा, तो ये आप लोग याद रखिएगा 5 मई से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो जाएगा और Patliputra University का ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जारी हो जाएगा। तो भाई जो भी पार्ट 1 पार्ट 2 है पार्ट थर्ड सभी का महत्वपूर्ण जानकारी एक ही वीडियो में मिलने वाला है। तो भाई आप लोग कहीं भागना मत है, आप वीडियो को शुरू से अंत तक देख लीजिए, ठीक है। या तो आप देख सकते हैं पेपर आर्टिकल के माध्यम से पढ़ भी सकते हैं। और उनके बाद यहाँ पर संभावना तिथि जारी किया कि परीक्षा कब से लिया जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं परीक्षा की संभावित तिथि 12 मई से लेकर 31 जुलाई तक तय की गई है, यानी जो पार्ट थर्ड का फॉर्म फिलअप किया जाएगा वो 12 जुलाई से लेकर 31 जुलाई तक वो लिया जाएगा। और उनके बाद सत्र के बाद किया जाए 19 से 22, यहाँ पर देख सकते हैं 19 से 22 सत्र जो पार्ट 2 का एग्जाम लिया जाएगा।
देखिए यहाँ पर देख सकते हैं जो पार्ट टू का एग्जाम लिया जाएगा उनका फॉर्म पंद्रह अप्रैल से भरा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग डेट याद रखिएगा, ये पंद्रह अप्रैल, ये सिर्फ B A B S C B com vocational का डेट अलग है तो उनको भी बताने वाला है। तो ये है देख सकते हैं पंद्रह अप्रैल में फॉर्म भरा जाएगा। और ये देख सकते हैं उनका परीक्षा तिथि कब से है, उनका संभावना तिथि कब से जारी किया है Patliputra University की तरफ से। यहाँ पर देख सकते हैं इक्कीस जून से लेकर नौ जुलाई तक ये संभावना है डेट, ये कंफर्म डेट नहीं है एग्ज़ाम ले, लेकिन जो फॉर्म फिलअप का डेट रियल है, ये संभावना है, उनका फॉर्म फिलअप डेट ले लिया जाएगा, ठीक है। एग्ज़ाम भले आगे पीछे हो सकता है, लेकिन फॉर्म फिलअप का डेट रियल है, वो एग्ज़ाम इस तिथि का ले लिया जाएगा। और जो स्टूडेंट बीस से बाईस में है, जो पार्ट वन के एग्ज़ाम अभी तक नहीं दिए हैं, ओनली अभी रजिस्ट्रेशन किए हैं, तो उन सब स्टूडेंट का भी बहुत बड़ी खुशखबरी आज निकली है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं स्नातक पार्ट वन का परीक्षा फॉर्म पंद्रह अप्रैल से भराया जाएगा, उसकी परीक्षा इकतीस मई से लेकर सत्रह जून तक होगी, ठीक है। और उनके बाद ये B A B S C B com को बात कर लें और वोकेशनल की बात किया जाए, यदि आप लोग वोकेशनल की कोई भी स्टूडेंट है तो वीडियो को देखना कम्प्लीटली है ताकि पूरा जानकारी आपको मिल जाए। जो भी vocational part one part third के में है, जो भी वोकेशनल पार्ट थर्ड के एग्जाम देने वाले हैं, जो वोकेशनल पार्ट थर्ड में चल गए, जिनका सत्रह अठारह से इक्कीस है, उनका परीक्षा तिथि, परीक्षा फॉर्म भरने का पंद्रह मई से भरा जाएगा और उनकी परीक्षा तिथि संभावित तिथि पाँच जून से लेकर बीस जून तक है, ठीक है, बीस जून तक संभावना तिथि है। और उनके बाद जो पार्ट टू में है, जिनका पार्ट टू जिनका सत्रह उन्नीस से बाईस है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं पेपर का आर्टिकल में। और यहाँ पर देख सकते हैं वोकेशनल पार्ट टू और परीक्षा फॉर्म पाँच मई से भरा जाएगा। ये रियल है, ये किसी प्रकार का फेक नहीं है, तो ये आप लोग अच्छी तरह से जानकारी लीजिए। और यहाँ पर देख सकते हैं वही सत्रह दो हज़ार बीस से तेईस में जो वोकेशनल पार्ट वन का फॉर्म पंद्रह मई से भरा जाएगा, ठीक है, और वो एग्ज़ाम पाँच जून से लेकर बीस जून तक होगी। तो आप लोग के बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन आ चुके हैं, आप लोग तैयारी में जुड़ जाइए। आप लोग ऐसा मत सोचिए कि अब Patliputra University बहुत लेट करने वाले हैं, बिल्कुल लेट नहीं करने वाले हैं, कैलेंडर जारी हो चुका है। तो आप लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन के वेट कीजिए, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी जैसे करता है कन्फर्म हो जाइए कि आपका एग्ज़ाम होगा। लेकिन एग्ज़ाम का डेट अभी संभावना दिया है, कन्फर्म नहीं दिया है, बट लेकिन फॉर्म फिलअप का डेट कन्फर्म है। फॉर्म हर हालत में ऑनलाइन या ऑफलाइन, हालांकि ऑनलाइन ही लेगा, जो भी मोड से आपका फॉर्म फिलअप करवाएगा तो आप लोग फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा। डेट आप लोग तय रखिएगा कि कब कब किसका डेट है। जो पार्ट टू में एग्जाम अभी दिए हैं वो पार्ट थर्ड में आप चले गए हैं, ठीक है, पास हुए अथवा फेल हुए उससे कोई मायने नहीं देता, आप पार्ट थर्ड में चले गए, ठीक है। आप सेशन के मायने देता है, जिनका सेशन दो हज़ार अठारह से इक्कीस है, आप लोग पार्ट थर्ड का फॉर्म फिलअप कीजिए और उनके बाद पार्ट थर्ड का एग्जाम भी दीजिए। आप ऐसा नहीं कि पार्ट वन में प्रमोट है, पार्ट टू में प्रमोट वो नहीं देखता, पार्ट थर्ड का एग्जाम आपको हर हालत में देना पड़ेगा, ठीक है। जो भी प्रमोट होते हैं वो सेशन लेट वाले सेशन में आप लोग एग्जाम देकर कंप्लीट कर सकते हैं। तो आप सभी को वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छे लगे होंगे तो लाइक कर लेना। और भाई आप लोग को बता देता हूँ, जैसे Patliputra University का कुछ भी नोटिफिकेशन आता है तो आपको इस वीडियो के माध्यम से कम्प्लीटली वीडियो का बता दिया जाता है। आप लोगों को पता होगा कि इस चैनल के माध्यम से Patliputra University का छोटी सी बड़ी अपडेट अपडेट देते रहते हैं। आप सभी को इस चैनल के माध्यम से किसी प्रकार की फेक न्यूज़ नहीं मिलता है और, और दूसरा चैनल के माध्यम से देख सकते हैं, उस चैनल के माध्यम से उसमें बहुत सारा फेक न्यूज़ डालता है। तो भाई आप लोग कन्फर्म है इस वीडियो का, यदि आप हम वीडियो बनाते हैं तो आप लोग कन्फर्म हो जाइए, जो भी इन्फॉर्मेशन देते हैं आप लोग का करेक्टली में सही जानकारी देते हैं। आप लोग को पता होगा कि कुछ स्टूडेंट मुझे कमेंट कर रहा था, गलत गलत कमेंट बता रहा था। तो भाई आप लोग गलत क्यों कमेंट करते हैं? आप लोग को पता होगा कि B A B S C B com का रिजल्ट जारी हुआ था जो पार्ट वन का, तो जब हम वीडियो बनाकर डाले थे तो वहाँ पर बोल रहा था फेक है, इसलिए फेक बता रहा था। और किसी स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग था, तो जो रिजल्ट पेंडिंग था उनका रिजल्ट चेक करता था, रिजल्ट नहीं आ रहा था, उनको लग रहा था कि फेक वीडियो है, यानी किसी प्रकार की ये हमको ऊपर नीचे समझा रहा है, यानी व्यू और वॉच टाइम। हम ऐसा नहीं है ब्रदर, आप लोग ऐसा टेंशन मत लीजिए। मैं किसी प्रकार के व्यू और वॉच टाइम लेने का मकसद नहीं है, सिर्फ मुझे है करेक्टली वीडियो बनाकर सभी को गाइडलाइन देना, ठीक है। यदि मेरा इमेज यूट्यूब पर चैनल पर अच्छे रहेगा तो मेरा वीडियो अच्छी रैंकिंग में जाएगा, ठीक है। यदि मेरा इमेज ख़राब रहेगा तो कोई भी व्यू जाने वाला नहीं है, ठीक है। इस कारण से आप सभी को जो भी अपडेट देते हैं इस चैनल के माध्यम से करेक्टली अपडेट देते हैं, तो आप सभी को समझ आ गया होगा। तो मैं यूट्यूब चैनल के माध्यम से जुड़े रहें और जितने भी आपका दोस्त फ्रेंड हैं सभी के वीडियो पर शेयर कर दीजिए ताकि अधिक से अधिक जानकारी मिल पाए। तो भाई आते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।